नमस्कार में सत्विर चैल किसान नूज अंदाता के आवाज यूटूब चैनल में आप सब का सवागत है आजा में आदम पर अलकम है रहे हैं आदम पर अलकम है अपने ताउजी है उस तक उचाएं बैब बजनलाद का मतुरू करड़ा तैसना राजनिती स्टार्टिंग करी क किस त्रिया इसकी राजनिती अभी इस ते मोकब हैं बजनलाद जी पाक्स्तान से आके गाहों मेहमदपूर रही रोई के अंदर रहने लगे इनके पिता जी फिर अनोंने आदम पूर में चोरी पोकरमल इनकी बुआ के लड़के थे उनके साथ में गी का काम सुरू किया और कुछ जिन से राजस्थान से इधर एधर से वहाँ यह भी काम किया घृत शुंदृ का भी बता रहे हैं कि वहां से राजस्थान से लाकि या कुछ है उसका विव्यापार किया थे रही करिया कह वो Kollege काफी निचले-स टर से उठके और पंशयतस्मित gasSON मिति के चेरमैन बने पहले और उसके बाद MLA बने और मंतरी बने और CM भी बने ये अपने आप में तो खुकुल मिला के बड़ी बात है कि बिल्कुल छोटे से जीरो से उठके और मुख्य मंतरी तक पहुचा है तो उनमें कलाथी मिलनसार थे और साम दाम दंड बेद का किस तरह ही इस्तेमाल करना है वो सारे जानते थे पीएच़डी था पीएच़डी अनपड होते पीएच़डी था ये बात माननी पड़ेगी लेकिन उसके बाद परिवार की बात आई तो परिवार के अंदर पर एक समय होता है लगबग उसके बाद में कुछ रूरी ने कि एक आदमी अपने काबलियत से कुछ बन जाए उसकी संतान उसमें वो गुण हो या ना हो तो चंदरमोन थोड़ा उसमें बैल में पढ़ गया बदनाम हो गया इससे चंदरमोन जो है कुलदीब विश्णोगी से चंदरमोन को ज्यादा समझ है राजनितिकी, कुलदीब विश्णो जी की वजए से इसार से भी MP बने और यहां से भी विदायक आदम पर अलके से बने हैं लेकिन राजनितिक सूजबूज और मिलन सारित्ता जो चोड़ी वजनलाल में थी उसका एक परतिशत भी चोड़ीब विश्णोगी में नहीं है एक आस तक का रिकार्ड रहा आदम पर यह पिसले लोक सभा चुनाओं में लोक सभा चुनाओं के अंदर आदम पुर विदान सभा क्षेतर से बीजेपी के परत्यासी को बाईजार से ज्यादा वोटों की बड़त मिलेती लोक सभा में हां लोक सभा में और यह एक लोगों के यह था कि यह परिवार कभी आरेगा ने वो मिथक जो है तूट चुका है और इस बार विदान सभावें भी सैद इसे मिलता जुलता ही नतिजा आए और जो यह समझते थे कि अमीदवार पता ने कोण आगे बार से आगे अमीदवार के बाप जादा थे वो थे चोरी बजनलाल थे मिलनसार थे सामाजी का आदमी थे चाहिए उन्होंने कैसे भी संपति अपने करियों राजिती उन्हों जानते थे यह एक संतान को आगे बढ़ाने की प्रवर्ती अमेशा से मरे ही है कुछ एक्तियागी होते हैं जो नहीं करते इस बात को और कुछ जरूर नहीं कि एक सरपंच बने जाए उसका बेटा भी सरपंच बनेगा उसका पुत्तवी बनेगा कि पर्जातंतर है परजातंतर है चिक है और यह भी जुरूर नहीं कि जो एक लाइक मावापके मलाया Q 2017μη और नलायक शराबी और हर तरह से राजनितिक रूप से जागरूक और तेज तरार व्यक्ति थे जबकि कुलदीब विश्णोई जी जो हैं विदेश में पड़े लिखे जरूर हैं लेकिन जमीन से जुड़े वे नहीं हैं ना ही राजनितिक सूज बूजिन के अंदर है पिछे अलग पार्टी बना ले थी वो भी बता रहे हैं कि चोरि बजनलाल जी इस बात के अक में नहीं थे लेकिन फिर भी उन्हों जाके वो बना भी ली थी और फिर बीजेपी के साथ में गड़करी जी को यहां इसार बुलाया था और वो गठवंदन की बात करे थी और वो चीज़ें जब नहीं हो रही थी दो लोक सभा के इनों ने सीटें दी थी एक सिर्षा और इसार के और दोनों ही आर गे थी तो इनका को वो स्टेक नहीं बनता था दावा नहीं बनता था रियाना में कि वो मुख्यमंतरी का जो बीशीटें दे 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 और मुख्यमंतरी बना भी दें और बताते हैं कि चोदरी विरेंदर सिंग जो केंदरी मंतरी रहें विचे डुमर्खिया वो बता रहे थे कि मैंने इसको कह बिठा कि भाई पंदरा भी समयले तेरे शाहिद बन जें और तो मुख्यमंतरी बन जाएग मेरे भी बहुत बार नंबर आया था और जी करता है इतना सीनियर आदमी था लेकिन करना के मुख्य मंतरी इतना असान नहीं होता बनना आप के लिए यही बेतर है कि आप बीजेपी के साथ गठ बंदन करके और पंदरा बीज सीटें आपको दें आपके 10-15 मले बन जाएंगे और उप मुख्य मंतरी बन जाओंगे लेकिन इनके वो धुन थी कि मैं तो चोड़ी बजनलाल जी का लड़का हूं और इस वजे से मुख्य मंतरी बने जाओंगा यह तो यह तो यह चोदरी अप उड़ा बुपेंदर सिंग जी उड़ा के पास वाहां भी सला लेने चलेगे कि बीजेपी वाले तो मुझे मुख्य मंतरी ने मना रहे हैं मैं क्या करूं उन्होंने अंबाला बेज दिया विनोध शर्मा जी वो भी अलग नई सी पार्टी मनाई थी जो खुद की एक टिकट ना एक एमेले ना जीत सके उसके साथ घटबंदन है और वो कह देगा मुख् पार्टी का कितना ग्राउंड बेस है कितना नहीं है यह अवाई के लिए और सपने लेने से तो कुछ नहीं होता है जन्यवाजी आपका बहुत-बहुत पूरी जानकारी आपने बदलाल परिवार के बारा में देगी